हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्व के मैथ के चैप्टर नंबर सेवन का बहुत ही प्यारा सा एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज नंबर 7.2, जिसमें हम लोग इसको introduction लेंगे भाई कि क्या होता है, कैसे क्वेश्चन बनता है, क्यों करते हैं ऐसा, है ना। उसके बाद इसका हम लोग क्या करेंगे भाई, एक्सरसाइज करेंगे। तो सबसे पहला ये जो है उसको कहते हैं integration by substitution. Integration by substitution, ठीक है ना, integration by substitution, है ना, सब्सटीट्यूट करके integration निकालना। अब मतलब क्या होता है, जैसे बात समझना, जैसे क्वेश्चन नंबर पहला ये दे रहे हैं, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और इसको सॉल्व करते के करते करते समझेंगे कि हमको इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी और हमने ऐसा क्यों किया। तो सबसे पहली बात है कि आपके पास tan inverse x upon one plus x square d x integration है। हम अभी तक पढ़ते आ रहे हैं कि integration जो होता है उसमें डिवाइड का मान नहीं होता है, नहीं करना होता डिवाइड। अब जब डिवाइड नहीं करना होता है तो हम क्या कर सकते हैं भाई, हमको क्या था भाई इससे पहले कि अगर ऐसा रहता कि a plus B by two है तो a by two plus b by two कर लेते हैं, या अगर फॉर्मूला रहता हमारे पास साइन स्क्वायर एक्स डिवाइड में कॉस स्क्वायर एक्स तो इसके ऊपर कर लेते हैं हम, या मान लीजिए sine square x cos square x मिल के बन जाता है टेन स्क्वायर एक्स, है ना। तो फॉर्मूला रहेगा तब ना करेंगे हम। अब नीचे में वन प्लस एक्स स्क्वायर है, ऊपर में एक्स रहता है ना, एक्स के टर्म में, तब हम ऊपर वाले को फैक्टराइजेशन करते हैं और सॉल्व करते हैं। बट ऐसा नहीं है, जब ऐसा नहीं है तो फिर यहाँ पे काम आता है integration by substitution मेथड। अब ये मेथड क्या कहता है, ये मेथड कहता है कि दोनों में से किसी एक को तुम z मान लो या कुछ भी मान सकते हो, t मान सकते हैं तुम, ठीक है ना। तो z मान लो भाई, तो किन दोनों को भाई, किन दोनों की बात हो रही है, चाहे अपर चाहे लोअर। तो हम चाहे तो वन प्लस एक्स स्क्वायर को z माने या, ठीक है ना, tan इनवर्स एक्स को z माने, ठीक है ना, यही दोनों हो सकता है। अब बात यह है कि इस वाले को अगर z मानेंगे या इस वाले को z मानेंगे, करना तो एक ही काम है, उसको करना है डिफ्रेंशिएशन। हाँ देखिए डिफ्रेंशिएशन integration में कितना जल्दी आ गया और कितना इंपॉर्टेंट है ये। तो डिफ्रेंशिएशन करेंगे, वन का हो जाता है ज़ीरो, एक्स स्क्वायर का होता है टू एक्स और z का होता है d z by d x. अब चेक कीजिएगा कि वन प्लस एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन ओनली टू एक्स आ रहा है। अब हमने जो z माना था ना, तो हम चाहते हैं कि एक को z माने दूसरा कट जाए, ख़त्म हो जाए। बात समझ में आया? एक को आप z माने तो दूसरा क्या हो जाए, ख़त्म हो जाए। तो क्या टू एक्स आने पे Tan इनवर्स एक्स ख़त्म होने वाला है, नहीं होने वाला, इसलिए हम इसको कैंसिल कर देते हैं। भाई हमको नहीं चाहिए ये, हमको one plus x square z नहीं चाहिए। हम दूसरा का बात करते हैं भाई। दूसरा था tan इनवर्स एक्स बराबर जेड, हमने इसको डिफ्रेंशिएट किया तो tan इनवर्स एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता one upon one plus x square और जेड का हो जाता है d z upon d x. अब डी एक्स बन जा क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा और ये इधर इंटू होगा तो one plus x square d z. एक बात तो समझ में आ चुकी है कि सर अगर आपने इस वाले को tan इनवर्स एक्स को लिया है तो ये नीचे वाला पार्ट यहाँ आ जा रहा है, जिससे होगा क्या, अभी दिखाता हूँ क्या होगा, ठीक है ना, अभी दिखाऊंगा कि क्या होने वाला है। तो आपको एक बात समझ में आए कि क्या लेना है, किस तरीके किस वाले को z लेना है वो बताएगा दूसरा वाला पार्ट, क्योंकि अगर एक को z मान रहे हैं तो z का डिफ्रेंशिएशन में ये वाला पार्ट दूसरा वाला आ जाना चाहिए क्योंकि वो कटेगा। देखिए पहली बात तो इतना किया काम, फिर dx का वैल्यू निकाल लेते हैं, dx बराबर इतना आ गया। नाउ देखिएगा ध्यान से, क्वेश्चन जो चेंज होता है, ये क्वेश्चन ये ये क्वेश्चन अब ऐसा बन जाएगा। ऊपर वाले को आपने tan इनवर्स एक्स को लिया था z, तो आपने z छोड़ दिया। नीचे वाला वैल्यू देखिए ये वाला वैल्यू जिसको कुछ नहीं किया था आपने वहीं छोड़ा, क्योंकि इसको हमने z नहीं माना है। और dx दिख रहा है आपको, dx, dx की जगह पे लिख सकते हैं one plus x square d z, है ना। दोनों क्या हो जाएगा भाई, कैंसिल आउट हो जाएगा। बचेगा क्या आपके पास, बच जाएगा z dz। और मैंने एक बात और समझाया था, अगर यहाँ dz है तो यहाँ z ही होना चाहिए, अगर यहाँ dx है तो यहाँ x होना चाहिए, ठीक है ना। ये ज़रूरी है कि किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं। अब z का पावर क्या है, वन है, तो समझो ना ये x dx है भाई, x dx रहता तो x का पावर वन होता, हम टू बाई टू करते हैं प्लस सी कर लेते हैं। उसी तरीके से ये z है तो यहाँ भी तो हम करेंगे सिंपल, z का पावर दो, नीचे में दो, प्लस में c। Z की जगह पे लिखेंगे क्या, देखिए हमको आंसर तो z में चाहिए ना, आंसर z में नहीं चाहिए, क्यों, क्योंकि भाई क्वेश्चन z में कहाँ है, वो तो x में है। तो z की जगह पे हमने लिया था tan इनवर्स x, उसका पावर दो किया, नीचे में दो किया, प्लस में c हो गया, आंसर हो गया। I hope आपको समझ में आया होगा बढ़िया से, है ना। अब देखिए एक और क्वेश्चन, ठीक है ना। देखिए यहाँ भी क्वेश्चन जो है मल्टीप्लाई है, है ना। हम जानते हैं कि integration में ना ही डिवाइड हो सकता है ना ही मल्टीप्लाई। अब ये मल्टीप्लाई दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे भाई, अगर आप कहेंगे सर मल्टीप्लाई दिया हुआ ना है, वो तो हम पहले से बनाते आए हुए हैं इस तरीका का, है ना।
तो ये था कि ये दोनों मल्टीप्लाई कर लेते थे, बेस सेम होता था, पावर जुड़ जाता था, है ना। लेकिन यहाँ बेस सेम की बातें नहीं है भाई, क्योंकि यहाँ पे एक तो एक्स स्क्वायर है, दूसरा ई है, है ना, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, दोनों अलग अलग फंक्शन है, बेस कहाँ से सेम हो जाएगा। तो इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे करते हैं भाई, देखिए फिर वही बात है, कुछ ऐसा आप ले लें जिसको z मान लें, दूसरा कट जाएगा। सोचिए इसमें दो पार्ट है, एक एक्स स्क्वायर है, दूसरा e का पावर x का पावर थ्री है। लेकिन e का पावर, अब बोलिएगा सर एक्स स्क्वायर लेने पे टू एक्स आता है, तो टू एक्स तो e का पावर एक्स क्यूब कटेगा नहीं, क्या हम e का पावर एक्स क्यूब ले सकते हैं क्या? देखिए अगर इसको आपने z लिया तो फिर e का पावर x फिर से e का पावर x आ जाता है। इसको आपने z लिया तो e का पावर एक्स क्यूब का e का पावर एक्स क्यूब आएगा, फिर एक्स क्यूब का थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, और यहाँ पे d z by d x, तो इसको z ही मान लिया तो फिर से ये आ जाएगा, तो इसको काटिएगा कहाँ से, नहीं कटने वाला। तो इसलिए e का पावर कुछ भी रहे, एक ट्रिक है, ट्रिक क्या है मतलब आप लोग बनाते बनाते सीख जाएंगे कि e का पावर समथिंग हो ना, उस समथिंग को z मान देते हैं। तो e का पावर क्या है भाई, एक्स क्यूब है, तो लेट माना एक्स क्यूब बराबर z, देखिए कटेगा कैसे, डिफ्रेंशिएट किया, एक्स क्यूब का थ्री एक्स स्क्वायर, z का d z by d x, d x ऊपर भागा और यहाँ d z by three x square नीचे आ गया। देखिए इस तरह, इस तरह इसको घेर लीजिएगा, ठीक है ना, कि भाई डी एक्स का वैल्यू आ जाना चाहिए हमेशा, डी एक्स का वैल्यू। नाउ जो क्वेश्चन होना चाहिए, देखिए क्वेश्चन, ठीक है ना, वो क्वेश्चन आपने इसको कुछ नहीं माना छोड़ दीजिए, ई कुछ नहीं माना छोड़ दीजिए, ऊपर एक्स क्यूब को आपने z माना, dx की जगह पे अब dx नहीं रहेगा क्योंकि z आ चुका है तो dz आएगा, इसलिए dz बाई, ठीक है ना, थ्री एक्स का स्क्वायर, x का स्क्वायर से x का स्क्वायर हो गया डन, खत्म। तो थ्री दिख रहा है, वन बाई थ्री बाहर कर लेंगे, ऊपर बचा e का पावर z dz। और देखिए integration में ई जेड हो या डिफ्रेंशिएशन में ई जेड हो या ई एक्स हो, भाई z की जगह पे x रहता है ना, तो ई एक्स का ई एक्स आता, तो ई जेड का ई जेड आएगा, इसलिए one by three E Z का ई जेड प्लस में सी। लेकिन आंसर हमको z में नहीं चाहिए, हमको चाहिए x में, इसलिए x का क्यूब प्लस सी आंसर आ गया। ये बोर्ड में क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है ना, और आता भी है, समझे कि नहीं। डन है क्या, कोई दिक्कत है, इजी है कि नहीं है, आगे देख लेंगे भाई, है ना। कुछ क्वेश्चन और देखा जाए, देखिए एक क्वेश्चन और देख लीजिए। अब ये भी क्वेश्चन है, फिर देखिएगा, अब क्वेश्चन देख के डरना नहीं है। सबसे पहले देखिए दो तरह का क्वेश्चन है ना, एक सेक स्क्वायर लॉग एक्स है, नीचे में एक्स है, डी एक्स है, ठीक है ना। अब अगर इस तरह का क्वेश्चन पूछे, फिर डिवाइड में x को हटाना है चाहे तो, है ना, x तो हटाना चाहिए भाई। X को हटाने के लिए सेक तो ले नहीं सकते हैं z में, क्योंकि सेक का हो, सेक स्क्वायर x का क्या होता है पहले, ठीक है ना, पहले तो टू सेक एक्स आएगा, फिर सेक एक्स का सेक एक्स टेन एक्स आएगा, बड़ा लंबा जाएगा। तो x को हटाना है हमको, तो क्या मैं लॉग एक्स ले सकता हूँ, क्योंकि लॉग एक्स जेड मानने से वन बाई एक्स आ जाता है। तो लेट माना, लेट लॉग एक्स बराबर जेड, आपने समझना है कि आपको किसको जेड मानना है, उसी से मैंने कर, उस वही मायने रखता है आपके लिए, ठीक है ना। तो लॉग एक्स बराबर जेड, लॉग एक्स का मान वन बाई एक्स बराबर जेड का मान d z by d x. Differentiation हो रहा है भाई, याद रखिएगा ये क्या हुआ है, differentiation with respect to x, ठीक है ना। तो देखिए डी एक्स बन जा डी एक्स और ये एक्स डी जेड, ठीक है ना। नाउ क्वेश्चन कैसा बनेगा भाई, क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन ये सेक का मैंने कुछ नहीं किया था, हाँ मैंने लॉग एक्स को जेड माना, नीचे में एक्स को मैंने कुछ नहीं किया, dx की जगह पे क्या लिखेंगे, x dz, ये x से x कट गया तो बचा क्या आपके पास, sec square z d z. भाई सेक स्क्वायर एक्स से है, ठीक है ना, सेक स्क्वायर एक्स का integration tan x, तो सेक स्क्वायर जेड का integration tan z plus c, लेकिन जेड में आंसर नहीं चाहिए, इसलिए जेड की जगह पे हम लिख देंगे लॉग एक्स, चूंकि माना था हमने, और ये हो गया आपका आंसर। I hope आपको समझ में आया है, है ना। तो अगला क्वेश्चन फिर देख लीजिए, कुछ और क्वेश्चन देख लेते हैं ना, दो क्वेश्चन और देखते हैं भाई, उसके बाद फिर एक्सरसाइज करेंगे हम लोग। तो क्वेश्चन जो है ई का power tan inverse x one plus x square divide में है, तो चाहे तो देखिए ई को मान नहीं सकते हैं, चाहे तो ये मानेंगे चाहे तो ये मानेंगे। तो हम जानते हैं फॉर्मूला याद होना चाहिए डिफ्रेंसिएशन का भी, डिफ्रेंसिएशन इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, ठीक है ना। tan इनवर्स एक्स को जेड मान लें, लेट tan इनवर्स एक्स बराबर जेड, डिफ्रेंशिएट करेंगे, tan इनवर्स एक्स का होता है वन प्लस एक्स का स्क्वायर, जेड का होता है d z by d x, d x बन जा d x one plus x square d z, है ना। नाउ क्वेश्चन चेंज कर लें, क्वेश्चन चेंज करेंगे भाई तो ई का पावर जेड आ जाएगा, नीचे में वन प्लस एक्स स्क्वायर है और डी एक्स की जगह पे क्या आएगा, one plus x square d z. अभी तक आपको बात समझ में आ रही है, दोनों को कट किया, आंसर आया आपके पास, आंसर नहीं ई जेड डी जेड आया, और हम जानते हैं ई जेड का integration सेम ई जेड होता है, लेकिन आंसर हमको चाहिए जेड में नहीं, हमको चाहिए एक्स में, और एक्स के पे हमने माना क्या था, tan इनवर्स एक्स प्लस में सी। ये भी क्वेश्चन बोर्ड में पूछा हुआ है, ठीक है ना, बिहार बोर्ड में। आई होप आपको समझ में आया होगा बढ़िया से। तो क्वेश्चन अगला देख लेते हैं, वो क्या है भाई, देखिए ये इस तरह का क्वेश्चन। तो इस तरह का क्वेश्चन में कैसे करेंगे भाई, देखिए सिंपल बात है, दिखा आपको दो अलग अलग वैल्यू है, ठीक है ना, क्या दोनों को मल्टीप्लाई कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते हैं? दोनों का बेस अलग है भाई, बेस अलग है, इसका बेस अलग, इसका बेस अलग, मल्टीप्लाई नहीं हो सकता है, ठीक है ना, समझे। तो हम क्या करेंगे भाई ऐसे में, तो ऐसे में हम सोचा भाई कि क्या किया जाए, हमने सीखा है कि z माना जाए। अब z माने किसको, यहाँ पे दो दो वैल्यू है। तो एक बात बताइए, डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं तो हम टू एक्स प्लस वन का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो टू आएगा ओनली, तो कट जाएगा क्या ये? नहीं ना। और एक बात और समझ लीजिए, जहाँ भी रूट में रहे या पावर वन बाई थ्री रहे, पावर कुछ ऐसा रहे ऊट पटांग सा, है ना, उस वाले को जेड मानिए। और सिर्फ पूरे पूरे पावर को लाके नहीं जेड मानना है, ओनली मानना है उसके अंदर का पार्ट को जेड माना। मान लिया जेड, डिफ्रेंशिएट किया, एक्स स्क्वायर का टू एक्स, एक्स का वन, फाइव का ज़ीरो, जेड का हो जाएगा d z by d x, d x ऊपर जाएगा, है ना, और d z upon two x plus one नीचे आ जाएगा। कोई दिक्कत तो है नहीं, आई होप आपको समझ में बढ़िया से आ रहा है, एकदम सिंपल सा है ये तो। नाउ लिखिएगा, जैसे मैं लिख रहा हूँ उसी तरह लिखना है आप लोगों को। यहाँ पे टू एक्स प्लस वन, इसको कोई छेड़छाड़ नहीं है ना, इसको कुछ नहीं किया, इसके अंदर वाले को जेड माना था, डी एक्स की जगह पर क्या लिख देंगे, d z by two x plus one, दोनों हो जाएगा कट, बचेगा क्या, z का power one by two d z. और हम लोग बढ़िया से जानते हैं कि भाई integration क्या होता है, दो और एक मिल जाता है, तो तीन बाई दो, दो बाई तीन, बताना बार बार ना पड़े, लेकिन आंसर चाहिए हमको, ठीक है ना, z का x में z नहीं चाहिए, तो x माना क्या था हमने भाई, वो माना था x square plus x plus five का power three by two plus c answer. I hope आपको समझ में आया होगा बढ़िया से, कोई दिक्कत तो है नहीं। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। जैसा मैंने सिखाया था आपको और कहा था कि देखिए sec square three x minus four हो तो सेक स्क्वायर एक्स का तो होता है tan एक्स, तो tan एक्स की जगह पे थ्री एक्स माइनस फोर लिख देंगे प्लस सी, लेकिन एक्स के साथ कभी भी कोफिशिएंट हो उसको डिवाइड कर देते हैं, याद है ये क्यों करते हैं भाई, ये मैंने बताया था कि मैं बताऊंगा, है ना। तो ये चाहे ये हो जाए, चाहे ये ई का power three x d x हो, तो ई का पावर एक्स का ई का पावर एक्स होता है प्लस सी, बट एक्स के साथ जो कोफिशिएंट होता है उसको नीचे में डिवाइड कर देते हैं। क्यों? रीज़न ये है कि मैं यहाँ पे देखिए इसको बढ़िया से बताता हूँ, है ना। तो मान लीजिए क्वेश्चन आपके पास है sec square three x minus four d x, आपने इसको z मानना है, किस वाले को, इस वाले को, let three x minus four बराबर z, है ना, क्योंकि सेक स्क्वायर x होना था लेकिन x तो यहाँ पे नहीं है, तो इसलिए मैंने z मान लिया। तो थ्री एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन, फोर का ज़ीरो और z का d z by d x, d x उधर भागेगा तो हम जानते हैं कि थ्री नीचे भागेगा, है ना। नाउ अब एक बात बताइए, क्वेश्चन चेंज करेंगे, ठीक है ना, तो यहाँ तो सेक स्क्वायर z रहेगा और dx की जगह पे यहाँ पे क्या हो जाएगा, dz बाई थ्री। अब वन बाई थ्री बाहर मैं कर दूं क्योंकि कांस्टेंट मान है, है ना, और बच जाएगा sec square z d z. अब हम जानते क्या हैं, सेक स्क्वायर z का हो जाता है tan z, है ना, प्लस में c, बट आंसर तो z में है, z के पास मतलब क्या है, z में नहीं रहना चाहिए, हमको x में चाहिए। तो सोचिए x में लाने के लिए z क्या माना था मैंने, three x minus four plus में c, ये ही आंसर आया है जो कि यहाँ पे आया है ना। लेकिन ये शॉर्टकट तरीका है भाई, है ना, तो शॉर्टकट तरीका इस तरह बनाएंगे हम लोग। I hope आपको दिक्कत नहीं होगा, है ना। तो देख लीजिए भाई। यहाँ।